आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक MIU MS ROM के बारे में जो की लेटेस MIU 10 का 9.7.4 बीटा वर्जिन है उसके उपर बेस्ट है इसके अंदर आपको गूगल के अप्लिकेशन में मिल जाते हैं और सारी के सारे एक्स्ट्रा फीचर्स भी आपको कुछ इसमें नए देखने को मिलते हैं तो इसी रूम के बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये रेड्मी नोट 5 परो है और इसके अंदर आज हमने M.I.U. M.S. का 10 9.7.4 बेटा वर्शन इंस्टॉल कर रखा है और स्पेक्स में चलते हैं तो आप देख पा रहे होंगे M.I.U. वर्शन जो लिखा है 9.7.4 बेटा वर्शन एंडर वर्शन 9 और सिक्यूरिटी पैच जो मिलता है आपको 5 जुलाई 2019 का इसके अंदर देखने को मिलता है इसके अंदर काफी सारे आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे काफी सारे जो ब्लॉट वेर्स होते हैं जितने भी सिस्टम्स एप्स होते हैं वो रिमूव कर दिये गए है अब उसके कुछ फीचर्स के बारे बात कर लें जाएं सबसे बारे जलते हैं कैमरे के अंदर तो आप वीडियो के सेटिंग्स में आप कौन कौन से मोट पर शूट कर बाते हैं आप इसके अंदर 4K 30fps और 1080p 30fps और 60fps पर पॉफेक्टली शूट कर बाते हैं सबसे अची बात ऩहीWhen you're a the sky mode में जये है जब भी आपको फटो होटो के गशर करते हैं जिसमें क्लाउड का कोई बैजरांड होता है तो आप उसके जो लिकांगरूट को जाके इसको एजिली वहां से आप चैंज करते हैं आपको यहां पर श्काइब मोड में जाता है जाकि आप स्काइब मोड में काफी सारे फिल्टर को यूज कर सकते हैं जो कि निया फीचर जो था इंट्रूश किया है और सबस्क्राइब बता है कि अगर आपने मेरे प्रीवेस वीडियो देखा होगा कि मैं यू टेन का चैना व पर में जाएं तो आपको शोर नोटिफिशन आइकन कनेक्शन स्पीड एडिट कर ये नीम वर्टिकल नेटवर्क आइकन चाहिए कि नहीं बैटरी इंडिकेटर के काफी सारे आप्शन बिल जाते हैं जो आपको आपके M.I.U.10 रूम में नहीं मिलते हैं जैसे पर सेटीज इन दा आइकन पर सेटेज अली टॉप बार ये नॉट चो टॉटल सकॉंट को आप कमजाबा कर सेते हैं यहां पर देख पा रहे हो और क्लॉक साइज और बैटरी साइज को भी आप चेंज कर सेते हैं यह लिखी जो हमारी क्लॉक साइज है हम स्कुप्ट फॉंट को बढ़ा आपको कुछ इस तरीक आपको ले आउट मिलता है जिसमें सिस्टम, रिंग वाल्यूम, अलारम वाल्यूम और मीडियूम वाल्यूम को आप चेंज करते हैं वाल्यूम बटन्स पर आप कुछीज़ों को सेटप कर सेते हैं जैसे एडजस्ट टॉन, एडजस्ट मीडिया या आपको आपको पैनल अब देखने को मिलता है अगला जो है अगला जो है नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन में देखने को मिलता है आपको पूरा जो माई 11 का लूक है वह आपको इसके देखने को मिलता है आप लॉक स्क्रीन फ्लोटिकेशन और नोटिफिकेशन और अगर आम को नहीं पता है यह किसे काम करते हैं तो आप मारा प्रीविएच्ञ वीड्यों दे सकते हैं जिसमें इन All this नौ oficial कृर्ष नें इसमें आप मीऄ जाता है आपको एंटरिड के नौल रूंतर शेन वात शेकन 下次+, भी समें आपकर न उन खम रहेता है यह सारे चीज है आपको नोटिफिकेशन के अंदर भी आप आप देख पाते हैं अगला फीचर जो है है हों स्क्रीन एंड रिसेंट के अंदर जिसमें आप डबल टैप लॉक स्कीन इसका आप चेंज भी कर सकते हैं पावर मैनू रिसेंट्स एप ओपन पॉन या साउंड मोड आप यहां से ब्लर लेवल को आप यहां से कम जादा कर सकते हैं जो भी आप फोल्डर क्लिएट करते हैं अपने डेस्टॉप या होम स्कीन के ओपर उसके आप में एक ब्लर इफिट आप दे सकते हैं एंडले स्क्रोलिंग का ओप्शन मिल जाता है आइकन टेक्स इन टू रो आ रहा है उसके भी आप उसके इंदर थेम देहने को मिलते हैं जिसको आप डेरिट लियां से अपलाई कर से ते हैं और कुछ आपको जो अपने फोन के अंदर कुछ इस तरीक का आपको एमाई CC9 जो फोन आ रहा है उसका जैसे लुक मिलता है आईकन साब के गंप्लिट ली लिए जो जाते हैं क्यों टॉबल सब्सक्राइब का अप्षिण आपको जाता है आपको स्मार्ट कवर मोड मिल जाता है इसके अंदर लॉक सी इन्फो और लॉक स्किन के जो क्लॉक फोर मिट यहां से अब इसली चेंज भी कर सकते हैं यह सारे ओप्शन आप यहां पे देख पासपर्ट, कावस्ट लॉक स्किर्फिंट यहां से आपको आपको जाते हैं जो आपको यहां से यूज कर से और बिना किसी प्रॉबल्ब्लम के तरह के सारे कर एं पर फेक्टी काम कर रहे हैं आपको इसके यंदर वॉल्ट का फीचर मिलता है जिएयो का स्कैक्ट नियू कर आप चीज़े चेक कर सेथे हैं जिसमें आपको बैटरी अप्टमाइशेशन पावर इसे चूस एप्स और सारी चीज़ें आपको बेखने को मिल जाती है इसमें आपको कोई भी अन्वांटेड अप्लिकेशन नहीं मिलेंगी जिसकी वज़े से इस रों की परफॉर्मेस काफी बेटर रहती है और आपके स्टोरी स्पेस भी कम रहती है और MIU Lab का फीचर मिल जाता है आप गेम टर्बो पर टैप करेंगे आपने जो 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 गेम एड्स करके हैं आप उनको यहां से लांच कर सेटिंग्स में जाएंगे तो सेटिंग्स में आपको कुछ और चीज़ें मिल जाती हैं जैसे यह सारे के सारे बटन संग जेस्टर वग एकनी कुछ आपशिन्स आपको देखने को मिलते हैं कैमरा आपको जो करते हैं इसके घ्रृष के बारे मेंको दिखाता बारे में एक चाप करते हैं इसको 118969 अभर आप और डॉल्मिस देख पा रहे होगे आपको इसके दिखाता है यही वीडियो मिल जाता है इम इई कोई भी एप्लिकेशन साबको इसके अंदर देखने को जयादा नहीं मिलती हैं आपको इसके अंदर स्मार्ट की aug pouvoir को бесп terror को इन पुछे उसके वी कुछ फीचर से इसके अंदर दिखा देता हूं, जो थोड़ा से वेट के लेते हैं, हम PUBG को लोड होने का, तो यह दिखिए, इस टाइम पर हम PUBG के गेंपली के ओपर हैं, हम ग्राफिक्स में जाते हैं, तो आप सिरिफ इसके अंदर बैलेंस मोड और फ्रेम रेट को मी स्पीड बूस्टर को प्षिर मिल जाते हैं, जिसमें आप screen recording, gram management, या screen record कर सकते हैं, या WhatsApp, Facebook के ब्राउजर को एकसेस कर सकते हैं, Wi-Fi को on, या disable, और सीम को भी swap कर सकते हैं, तो यह सारे feature जो है, आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं, आपको यह जो है, आपको यह रो जाएंगे तो आपको कस्टमाइज तीम के अंदर ये सारे आप्शन मिल जाते हैं जैसे लॉक स्टाइल, स्टेश बार, आइकन, मेस्टिंग, डाल पैट, फेवरिट थे एंड बूट अनिवेशन एंड बूट और अब बात करते हैं इस तुरूं को आप इंस्टॉल कैसे कर प हम अपने फोनों कस्टम रिकवरी पे बूट करते हैं इसके लिए आपको TWRPA कोई रिकवरी जो आप यूज कर रहे हैं जैसे औरेंज पिछ ब्लैक उसको यूज करते हैं आप बूट करने के लिए वॉल्म अप और पावर के बटन को हम खोल रखेंगे ताकि हमारा फोन हम रोम को या किसी भी रोम को फ्लैश करते हैं तो बैक अप ज़रूर ले लिए कि यह कई बर आपको फॉर्मेड डाटा करना पड़ता है उसका सारा डाटा लिए अब सिंपली और इसके अंदर आपको सारी के सारी लेंगज मिल जाती है आप इंग्लिश लेंगज को यूज करते हैं गोगल अप्लिकेशन फॉर्मेड लेंगा इंस्टाल होने का तो यह दिखिए रोम हमारा सश्केफुली फ्लैश हो गया है एक बाट वाइब कैस कर दीजी और इसके बाद रीबूट सिस्टम और आपका फोन जो है अब इस रोम पर बूट करेगा तो इस तरीके से अपने Redmi Note 5 Pro के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं मैं फिर से बताता हूँ आपको काफी सारे इसके अंदर MIU 11 के नए सेटिंग्स पैनल, नए नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलते हैं परफॉर्मेंस काफी बेटर है और काफी अच्छा रूम है आपको Google Apps मिल जाते हैं इसके अंदर और सबसे इसी बात क्या है कि आपको इसके अंदर कोई भी क्रैप अप्लिकेशन MI की देखने को नहीं मिलती है तो यह देखिए फाइनली जो हमारा फोन जो अबूट हो चुका है इसके बाद MIU 10 का सेट अप पे जाएगा आपने फोन को सेट अप करेंगे और सवरों के सभी फीचर अपने फोन में इंजोई कर पाएंगे तो वीडियो पर यहीं बंद करते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो में तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेज़ेगा और लाइक कमेंट शेयर करना मजबूत लेका तो टेक केर और बाबाए